दुर्गा पूजा का हिंदु धर में खास मैत्व है और इनमें भी दुर्गा अश्टमी पर विशेश पूजा की जाती है वैसे तो दुर्गा अश्टमी की पूजा चाहतर नवरात्रि और शारदे नवरात्री में की जाती है जिसके बारे में सभी जानते हैं लेकिन इसके अलावा भी प्रति मा शुकल पक्ष के अश्टमी तीथी को दुर्गा पूजा के लिए उत्तम माना गया है प्रतेक महा के शुकलपक्ष के अश्टमी तिथी को दुरुगा अश्टमी के नाम से भी जाना जाता है फालगुन मास में इस बार ये पुजा दस माश दिन गुरुवार को पढ़ रही है इस दिन को शक्ती पुजा के लिए विशेश मना गया है ये दिन भी माश शक्ती की पुजा व्रत उपवास के लिए श्रिष्ट माना गया है मानता है कि हर महा के श्टमी तिथी पर पुजा अर्चना करने से मादुरुगा प्रसन होती है और अपने भक्तों की हर संकटों से रक्षा करती है आए जानते हैं मासिक दुर्गा अश्टमी का महत्व और पूजन विधी के बारे में दुर्गा अश्टमी व्रत का शुब मुहरत गुरुबार 10 मार्च 2022 फालगुन शुकल अश्टमी 10 मार्च 2022 पूरवाह दो बचकर छपर मिनट पर 11 मार्च 2022 पूरवाह पांच बचकर 34 मिनट पर पुजा समगरी की पूरी लिस्ट लाल चुनरी, लाल वस्त्र, मॉली, शिंगार का समान, दीपक, घी, तेल, धूप, नारियल, साफ चावल, कुमकुम, फूल, देवी की प्रतिमा या फोटो पांच, सुपारी, लॉंग, इलायची, बताशे या मिसरी, कपूर, फल मिठाई, कलावा मासिक दुरगाश्ट में की पूजा विधी क्या है? इजिल सुबाट कर जल्दी स्नान कर ले, फिर पूजा के स्थान पर गंगा जल डाल कर उसकी शुद्धी कर ले, घर के मंदिर में दीप प्रजोलित करे, मा दुरगा का गंगा जल से विशे करे, मा को अक्षत, सिंदूर और लाल पुश्प अर्पित करे, प्रसात के रूप में फल और मिठाई चड़ाएं, धूप और दीपक जला कर दुरगा चौलिसा का पाठ करे, और फिर मा की आर्ति करे, मा को भोग भी लगाएं, इस वात का ध्यान रखें कि भगवान को सिर्फ सात्विक चीजों का भोग लगाया जाता है